हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आरपीएफ का सिलेबस बार बार पूछा जा रहा है कि आरपीएफ एसआई एंड कांस्टेबल यानी कि कांस्टेबल सिपाही और एसआई यानी कि दरोगा के लिए आरपीएफ में पाठ्यक्रम क्या है, सिलेबस क्या है। तो देखिए दोस्तों, हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे लेके चलेंगे और वहां पर सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से स्टेज होते हैं, कौन-कौन से स्टेज को आपको पार करना पड़ेगा और सिलेबस जो है मतलब पाठ्यक्रम आपका क्या-क्या है, किस किस चीज़ का कितना कितना नंबर का क्वेश्चन आएगा, कितना क्वेश्चन आएगा, कितना समय मिलेगा, सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के पास। हम आ चुके हैं दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो यहाँ पर हमको कहाँ जाना है वो मैं आपको बता दूं। नीचे आप जाएंगे कम से कम चौदह नंबर पेज, तेरह नंबर पेज के पास। ठीक है, तो तेरह नंबर पेज पे जब हम आते हैं दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया है, इसी के बाद आपको मिल जाएगा। यहाँ पर दिखाया गया है जो सीबीटी है उसके बारे में बताया गया है। नीचे जाएंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि देखिए आप एग्जाम जो है हिंदी के अलावा, मतलब हिंदी इंग्लिश के अलावा और भी आप पंद्रह मतलब पंद्रह भाषाएं पंजाबी तक दे सकते हैं। ये सभी आपके भाषाएं इनमें इनमें आप एग्जाम को दे सकते हैं। ठीक है, परीक्षा में जो भी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, कांस्टेबल की बात करें तो ये आपका दसवीं स्तर का आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, माइनस मार्किंग दोनों में ही लगभग देखिए दोस्तों, बस आपका कांस्टेबल हो या एसआई हो, जो आपका सिलेबस है वो बिल्कुल ही सेम है और यहाँ पर माइनस मार्किंग आपका एक बटा तीन ही होगा दोनों में। ठीक है, सिलेबस मैं आपको दिखा देता हूँ। और हाँ, यहाँ पर अगर आप आएंगे दोस्तों तो देखिए कुल समय जो आपको मिलेगा, समय अवधि नब्बे मिनट मिलेगा दोस्तों। और आपको करना कितना होगा, एक सौ बीस क्वेश्चन आपको करना होगा, जिसमें नब्बे मिनट में एक सौ बीस क्वेश्चन करना होगा। तो पचास जो आपके क्वेश्चन होंगे दोस्तों वो आपके जीके से होंगे, पचास जो आपके क्वेश्चन होंगे वो आपके जीके से होंगे। इसमें आपके जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए आप सबकी संस्कृति से लेकर करेंट से लेकर सभी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व होंगे, खेल, सामान्य विज्ञान सब कुछ होंगे। ठीक है, फिर उसके बाद पैंतीस अंक के आपके जो होंगे दोस्तों वो होंगे अंक गणितीय, यानी कि अंक गणित अर्थमेटिक आपका होगा, जिसमें आपका औसत, समानुपात, प्रतिशत सब कुछ होगा। आप इसको स्क्रीन स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं, मेंसुरेशन भी होगा। ठीक, नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, पचास आएगा जीके और उसके बाद पैंतीस आएगा अंक गणित। और देखिए यहाँ पर सामान्य बुद्धि एंड तर्क शक्ति जो है पैंतीस क्वेश्चन इसके आएंगे दोस्तों। देखिए सिर्फ तीन ही पोर्शन आपके हैं, पचास ही ये जो है सामान्य ज्ञान और अंक गणित और मतलब कि जीके आएगा, मैथ आएगा और रीजनिंग आएगा, तीनों पचास क्वेश्चन आ गए आपके सामान्य ज्ञान के, पैंतीस और पैंतीस क्वेश्चन रीजनिंग और आपके मैथ के, यानी कि टोटल जो है एक सौ बीस आपके क्वेश्चन प्रश्न होंगे और आपको नब्बे मिनट में करना होगा। माइनस मार्किंग जो दोस्तों है एक बटा तीन है। ठीक है, बात कर लेते हैं दोस्तों और जो है आपका फिजिकल, इसके बाद क्या क्या होगा, मतलब कि पहला स्टेज हमने सीबीटी जो है पहला चरण पास किया, तो कितने लोगों को बुलाया जाएगा शारीरिक दक्षता के लिए जो है फिजिकल के लिए। तो देखिए दोस्तों जो लोगों को बुलाया जाएगा वो जितनी आपकी वैकेंसी है उसे दस गुना लोगों को जो है बुलाया जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब ये सभी चीज़ें आप जो है बढ़ाए घटाए जा सकता है, वो सभी चीज़ें जो है बोर्ड के ऊपर है। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं बता दूं, पास जो करेंगे जितनी सीट है उससे दस गुना लोगों को पास करेंगे और यहाँ पर इसका कोई भी अंक आपको नहीं दिया जाएगा। जो शारीरिक मतलब जो कांस्टेबल के लिए अगर रनिंग है, एसआई के लिए भी इतना ही है दोस्तों, सेम है, मैं बता रहा हूँ। एग्जाम के लिए पैटर्न भी लगभग सेम है, बस आपका क्वेश्चन का लेवल में फर्क है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कांस्टेबल में या आप एसआई में है तो आपको दौड़ जो पुरुषों के लिए है सोलह सौ मीटर की दौड़ आपको पूरी करनी होगी, चौदह फीट जो है आपको लंबा कूद, ऊंची कूद चार फीट। यहाँ पर महिला के लिए जो है आपको समय यहाँ पर है दोस्तों, सॉरी पुरुष के लिए पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में सोलह सौ मीटर की दूरी और महिला के लिए है आठ सौ मीटर की दूरी जो है रनिंग करना है आपको तीन मिनट चालीस सेकंड में, ठीक है। लंबा कूद जो है आपको नौ फीट ही कूदना है और ऊंची कूद आपको तीन फीट ही कूदना है, ठीक है। तो इसके बाद क्या होगा दोस्तों, इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही होगा। देख लीजिए, इसके बाद यही है दस्तावेज सत्यापन। तो आप जानते हैं दोस्तों, बस इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो दो ही चरण अगर माने तो एक फिजिकल है, मतलब सबसे पहले तो बात करेंगे तो सीबीटी को ही क्लियर करना होगा। तो सीबीटी में आपके जीके होंगे, ये देखिए यहाँ पर दिया हुआ है नब्बे मिनट होगा, प्रश्नों की संख्या जो होगा क्वेश्चन होगा एक सौ बीस होगा, जीके होगा आपका पचास, मैथ होगा आपका कितना पैंतीस, और रीजनिंग कितना होगा दोस्तों वो भी होगा पैंतीस, पैंतीस पैंतीस और यहाँ पर पचास जीके के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो आपको पता चल चुका है सिलेबस। सिलेबस के लिए आप दोस्तों देखिए इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सामान्य ज्ञान का ये रहा और अंकगणित का ये है, और ये रहा आपका बुद्धि लब्धि या सामान्य बुद्धि परीक्षण या तर्क शक्ति, कुछ भी आप कर लीजिए, ये आपके हो गए। इसको भी स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और एक एक जो है जिन लोगों का अभी तक तैयार नहीं है एक एक टॉपिक को तैयार कर जाइए, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि आरपीएफ का सिलेबस आपको पता चल चुका होगा। एसआई और कांस्टेबल के लिए दोस्तों दोनों के लिए एक ही सिलेबस है, बस आपका क्वेश्चन का लेवल जो होगा उसमें आपको फर्क मिल जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। आरपीएफ का सिलेबस दरोगा सिपाही के लिए, एसआई कांस्टेबल के लिए पाठ्यक्रम आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही साथ आपके कुछ क्वेश्चन है या आपके कुछ सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर लिखें। जाते जाते इस वीडियो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। जाते जाते इस वीडियो लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।